Hello students, welcome back to my channel Ather और Neha Kashyap minus W one F पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम करने वाले हैं पार्ट सेकंड स्पष्टीकरण Explnations सजीव विशेषताएं एवं आवास की चैप्टर का हम Explnations करेंगे। तो हमारे साथ वीडियो में कंटिन्यू बने रहेगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर आप स्किप कर देते हैं तो कुछ ना कुछ छूट जाता है, इसलिए स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, आपका ज़्यादा समय ना लेते क्योंकि आप सभी का समय बहुत ही कीमती है। स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो हमारा वीडियो यहाँ पे ख़त्म किया था हमने फर्स्ट पार्ट, अभी सेकंड पार्ट है। घास स्थल, शेर वन में अथवा घास स्थल में रहता है तथा एक ऐसा शक्तिशाली जंतु है जो हिरन जैसे जंतुओं का शिकार कर उन्हें मारकर खा जाता है। यह मटमैले हल्के भूरे रंग का होता है। एक एक शेर एवं हिरन का चित्र देखिए 6.8। इन दोनों जंतुओं की आंखें अनेक चेहरे पर किस प्रकार स्थित हैं? क्या वे चेहरे के सामने अथवा पार्श्व में हैं? शेर के अगले पैर के नखर लंबे होते हैं जिन्हें वह पादा उंगलियों के अंदर खींचकर छिपा सकता है। यह शेर की यह संरचनाएं उनके जीवन यापन में सहायता करती है। उसका मटमैला हल्का भूरा रंग का शिकार के दौरान उसे घास के सूखे मैदान में छिपाए रखता है। और यहाँ पे आपको चित्र देखने को मिल सकते हैं। शिकार को पता भी नहीं चलता। चेहरे के सामने की आंखें उसे वन में दूर तक शिकार खोजने में सहायता होती है, जो शेर होता है शिकार को। एक दूसरा जंतु हिरन हिरन जो वन या घास स्थल में रहता है, पौधों के कठोर तनों को चबाने के लिए इसके मजबूत दांत होते हैं। हिरन को अपनी शिकारी शेर जैसे जंतु जो उसके अपना शिकार बनाते हैं की उपस्थिति की जानकारी आवश्यक है ताकि वह उसका शिकार ना बन सके और वह वहाँ से भाग जाए। उसके लंबे कान से उसे शिकारी गतिविधि की जानकारी देता है। इसके सिर के पार्श्व में दोनों ओर स्थित आंखें प्रत्येक दिशा में देखकर खतरा महसूस कर सकती हैं। हिरन की तेज गति उसे शिकारी से दूर भगाने में सहायता होती है। शेर, हिरन तथा अन्य जंतुओं एवं पौधों में भी बहुत सी विशिष्ट संरचनाएं होती हैं जो उन्हें उनके आवास में जीवित रहने योग्य बनाती है। कुछ जलीय आवास जो जो जल में आवास करते हैं। समुद्र में रहने के लिए मछली के अनुकूलन के विषय में हम चर्चा कर चुके हैं। दूसरे समूह बहुत से समुद्री जंतुओं का शरीर भी धारारेखीय होता है जिससे वह जल में सुगमता से चल सकते हैं। स्क्विड एवं ऑक्टोपस जैसे कुछ। स्क्रॉल कर लेते हैं।
कुछ समुद्री जंतु का शरीर आमतौर पर धारा रेखीय नहीं होता, वह समुद्र की गहराई में तलहटी में रहते हैं तथा अपनी ओर आने वाले शिकार को पकड़ते हैं। जब वह जल में चलते हैं तो वह अपने शरीर को धारा रेखीय बना लेते हैं। जल में श्वास लेने के लिए इनमें गिल क्लोम होते हैं। डॉल्फिन एवं व्हेल जैसे कुछ जंतुओं में गिल होते हैं। ये सिर पर स्थित नासा द्वारा एवं वात छिद्रों द्वारा श्वास लेते हैं। ये जल में लंबे समय तक बिना श्वास लिए रह सकते हैं। वह समय समय पर समुद्री सतह जल से बाहर आकर श्वसन छिद्रों से जल बाहर निकालते हैं एवं श्वसन श्वास द्वारा स्वच्छ वायु अंदर भरते हैं। क्या आपने कभी दूरदर्शन पर अथवा समुद्री जल समुद्री जीवन पर चलचित्र में डॉल्फिन की इस रोचक क्रिया को देखा होगा? कहीं ना कहीं तो आपने देखा ही होगा। तालाब एवं झील, तो तालाब एवं झील के बारे में कुछ देखेंगे, पढ़ेंगे मीन्स। क्या आपने तालाब, झील, नदियाँ एवं नालों में पौधों को उगे देखा है? तो हाँ, देखा होगा। यदि संभव हो तो सीमा समीपवर्ती किसी तालाब के भ्रमण पर जाइए, वहाँ देखने वहाँ दिखाई देने वाले कुछ पौधों को बाहर निकाल लीजिए। इन पौधों की पत्तियाँ, तने और जड़ किस प्रकार व्यवस्थित है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं। यहाँ पे आप कुछ जलीय पौधे जल सतह पर पलवन करते आंशिक रूप से जलमग्न पौधे हैं। इनमें से कुछ पौधों की जड़ें जलाशय की तलहटी की मिट्टी में स्थिर रहती है। स्थलीय पौधों में जड़ मिट्टी से जल एवं खनिज पोषकों अवशोषण का महत्वपूर्ण कार्य करती है, परंतु जलीय पौधों में जड़ें आकार में बहुत छोटी होती हैं एवं इनका मुख्य कार्य पौधों को तट हटी सॉरी तलहटी में जमाए रखना होता है। इन पौधों का तना लंबा, खोखला एवं हल्का होता है। तना जल की सतह तक वृद्धि करता है, जबकि पत्तियों एवं फूल जल की सतह पर पलवन करते हैं। कुछ जलीय पौधे जल में पूर्ण रूप डूबे रहते हैं। ऐसे पौधों के सभी भाग जल में वृद्धि करते हैं। इनमें से कुछ पौधे की पत्तियां सक्रिय एवं पतले रिबन की तरह होती है। यह बहते जल में सरलता से मुड़ जाती है। कुछ अन्य जलमग्न पौधों में पत्तियां बहुत अधिक विभाजित होती हैं, जिससे जल इनके बीच में बहता रहता है और पत्ती को कोई क्षति भी नहीं होती है, मतलब पत्तियों को कोई नुकसान भी नहीं होता है। ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे। मेंढक आमतौर पर तालाब में पाए जाने वाला एक जंतु है। यह तालाब के जल एवं स्थल दोनों पर रहता है, मतलब जो मेंढक है वो जल में भी रहता है, ज़मीन पे भी रहता है। इसके पश्च पाद लंबे एवं मजबूत होते हैं जो उन्हें छलांग लगाने एवं शिकार पकड़ने में सहायता करते हैं। इनके पश्च पाद में जाल युक्त पादांगुलियाँ होती हैं जो उन्हें तैरने में सहायता करती है। हमने केवल कुछ ही जंतुओं एवं पौधों की चर्चा की है, जबकि विभिन्न आवास में रहने वाले जीव की संख्या बहुत अधिक है। अध्याय चार में सुझाए क्रियाकलाप के अंतर्गत जब आप पत्तियों की एल्बम तैयार कर चुके होंगे तब तब तक आप पौधों को अनेक प्रजातियों के बारे में जानकारी कर चुके होंगे। कल्पना कीजिए कि यदि हम पृथ्वी के सभी क्षेत्रों में उपलब्ध पौधों की पत्तियों का एल्बम तैयार करें तो उनमें कितनी विविधता होगी। अब हम पढ़ेंगे सिक्स पॉइंट फोर हमारे आसपास के जीव, मतलब हमारे आसपास कौन कौन से जीव मिलते हैं। तो हमने विभिन्न आवास क्षेत्रों की यात्रा की तथा अनेक पौधे एवं जंतुओं की चर्चा भी की। क्रियाकलाप एक में हमने विभिन्न परिवेश में पाए जाने वाले वस्तुओं, पौधों एवं जंतुओं की सूची बनाई। कल्पना कीजिए कि यदि हम जानना चाहें कि हमारी सूची में सजीव के कौन से उदाहरण हैं। आइए वन में पाई जाने वाली वस्तुओं के विषय में सोचें। वृक्ष, आरोही लता, लता, छोटे बड़े जंतु, पक्षी, सर्प, कीट, चट्टान, पत्थर, मिट्टी, जल, वायु, सूखी पत्तियाँ, मृत जंतु, छत्रक एवं काई, मॉस वन में पाई जाने वाली विभिन्न वस्तुओं के कुछ उदाहरण हैं। इनमें से कौन सजीव है, मतलब किस चीज़ में जान है। तो अपने चारों ओर पाई जाने वाली विभिन्न वस्तुओं के विषय में सोचिए तथा उन्हें निर्जीव एवं सजीव समूह में बांटिए। कुछ प्रकरणों में हमारे लिए यह आसान होगा, उदाहरणतः हमारे घर की कुर्सी अथवा मेज जैसी वस्तुएं। इस इसमें हमें ये छांटना है जिसमें जान होता है और जिसमें नहीं जान नहीं होता, तो सजीव नहीं है। पहली एडवर्ड लियर द्वारा रचित कंप्लीट नॉनसेंस का यह छंद पढ़ रही हूँ, पढ़ रही थी जो ये यहाँ पे है, तो इसको आप रीड कर लीजिएगा। पहेली और बुझो को। क्या सभी सजीव श्वास करते हैं? क्या हम श्वास के बिना जीवित रह सकते हैं? जब हम श्वास लेते हैं तो बाहर की वायु शरीर के अंदर जाती है। जब हम श्वास छोड़ते हैं तो शरीर के अंदर की वायु बाहर निकल जाती है। श्वास लेना श्वास क्रिया का एक हिस्सा है। श्वास में अंदर ली गई वायु की ऑक्सीजन की कुछ मात्रा का उपयोग होता है। इस क्रिया में बनी कार्बन डाइऑक्साइड को हम श्वास द्वारा निष्कासित कर देते हैं। गाय, भैंस, कुत्ता तथा बिल्ली जैसे कुछ जंतुओं में श्वसन क्रिया मनुष्य की तरह होती है। इनमें से किसी भी जंतु का विश्राम की अवस्था में प्रेक्षण तथा कीजिए, उसके अंदर की गति पर ध्यान दीजिए। यह मंद गति उनकी श्वास लेने की क्रिया को दर्शाती है। श्वसन सभी सजीवों के लिए आवश्यक है। ग्रहण किए गए भोजन में से श्वास के द्वारा ही हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। कुछ जंतुओं में गैस आदान प्रदान का तरीका विभिन्न हो भिन्न हो सकता है, अलग हो सकता है, जो श्वसन का एक हिस्सा होता है। उदाहरण के लिए केचुआ त्वचा द्वारा सांस लेता है। हमने पढ़ा कि मछली के गिल होते हैं जिनकी सहायता से वह जल में विलेय वायु में ऑक्सीजन अवशोषित कर लेती है। क्या पौधे में भी श्वसन करते हैं? पौधे की श्वसन क्रिया में गैसों का आदान प्रदान मुख्यतः उनकी पत्तियों द्वारा होता है। पत्तियां सूक्ष्म रंध्रों द्वारा वायु को अंदर लेती है तथा ऑक्सीजन का उपयोग करती हैं।
वह कार्बन डाइऑक्साइड वायु में निष्कासित कर देती हैं। हम जानते हैं कि प्रकाश की उपस्थिति में पौधे वायु की कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग भोजन बनाने के लिए करते हैं तथा ऑक्सीजन छोड़ते हैं। श्वसन क्रिया दिन और रात दोनों में ही निरंतर चलती रहती है। भोजन बनाने की प्रक्रिया में निष्कासित ऑक्सीजन की मात्रा पौधे द्वारा श्वसन में उपयोग की गई ऑक्सीजन की अपेक्षा बहुत अधिक होती है, मीन्स ज़्यादा होती है। नेक्स्ट, क्या सभी सजीव उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करते हैं? जब हम अपने नंगे पैर टहल रहे हों तथा आपका पैर अचानक ही किसी कांटे तथा नुकीली वस्तु पर पड़ जाए तो आप किस प्रकार अनुक्रिया करेंगे? जब आप अपने प्रिय व्यंजन को देखते हैं अथवा उसके विषय में सोचते हैं तो क्या अनुभव होता है? आप अंधेरे में स्थान से अचानक तेज धूप में आते हैं तो क्या होता है? आपकी आंखें स्वतः ही कुछ क्षण के लिए बंद हो जाता है तथा जब तक कि वह तेज प्रकाश के अभ्यस्त नहीं हो जाती। आपका प्रिय व्यंजन, तेज प्रकाश एवं कांटा उपरोक्त स्थितियों में आपके बाह्य वातावरण होने वाले परिवर्तनों के कुछ उदाहरण हैं। हम इन सभी प्रकार के परिवर्तनों के प्रति अनुक्रिया करते हैं। वातावरण में होने वाले इन परिवर्तनों को उद्दीपन कहते हैं। क्या दूसरे जंतुओं में भी उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया होती है? खाना देते समय जंतु के व्यवहार को क्या ध्यान से देखिए। क्या वह भोजन देखते ही अचानक अधिक चैत्य नहीं हो जाते? जब आप एक चिड़िया की ओर कदम बढ़ाते हैं तो वह क्या क्या करती है? जब जंगली जानवरों पर तीव्र प्रकाश डालते हैं तो वह भाग खड़े होते हैं। इसी प्रकार यदि रात्रि में आपका रसोई घर में बल्ब प्रदीप्त कर देते हैं तो कॉकरोच अचानक अपने छिपने के स्थान में भाग जाते हैं। क्या आप जंतुओं में उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया के कुछ उदाहरण दे सकते हैं? क्या पौधे भी उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया दर्शाते हैं? कुछ पौधों के पुष्प केवल रात्रि के समय ही खिलते हैं। कुछ पौधों के पुष्प सूर्यास्त के बाद हो जाते हैं। छुई मुई गुल मेहंदी के पौधे की पत्तियां छूने पर अचानक मुरझा या सिकुड़ जाती हैं। यह पौधों में उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया के कुछ उदाहरण हैं। नेक्स्ट, ये आपको एक्टिविटी दे रखी है जो कि आपको खुद से रीड करनी है। हम इस वीडियो में मेन मेन पॉइंट्स कवर करेंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सूर्य के प्रकाश से प्लांट्स का किस तरीके से सूर्य के प्रकाश, पौधे के सूर्य के प्रकाश के प्रति अनुक्रिया। गमला रखिए चित्र सिक्स पॉइंट ट्वेल्व। कुछ दिनों तक पौधों को नियमित जल देते रहो। क्या यह पौधे खुले स्थान पर रखे पौधों की तरह सीधा ऊपर की ओर वृद्धि करता है? यदि यह सीधा वृद्धि नहीं करता तो ज्ञात कीजिए यह किस ओर मुड़ता है। ठीक है। सजीवों में उत्सर्जन। क्या सभी सजीव भोजन करते हैं? जीव इस ग्रहण किए गए भोजन की संपूर्ण मात्रा का उपयोग नहीं करता। आहार केवल कुछ ही भाग जीव के शरीर द्वारा उपयोग में आता है। भोजन के पचे हुए शेष भाग का यह होता है वह इसे अपशिष्ट के रूप में शरीर से बाहर निकाल देते हैं। विभिन्न जैव प्रक्रमों के फलस्वरूप हमारे शरीर में कुछ अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न होते हैं। सजीवों द्वारा इन अपशिष्ट पदार्थों के निष्कासन प्रक्रम को उत्सर्जन कहते हैं। क्या पौधों में भी उत्सर्जन होता है? हाँ, पौधों में भी उत्सर्जन होता है स्टूडेंट्स। जो क्या कहते हैं, पौधों में उत्सर्जन होता है।
पौधों को कोई भी हानि नहीं पहुंचा सकता। अगला पॉइंट हमारा, क्या सभी प्रजनन करते हैं? क्या आपने कभी कबूतर अथवा किसी पक्षी के नीड़ घोंसले देखे हैं? वे नीड़ में अंडे देते हैं, कुछ अंडे प्रस्फुटित होते हैं तथा उनके छोटे छोटे बच्चे बाहर निकल आते हैं। जंतु प्रजनन द्वारा अपने समान संतान उत्पन्न करते हैं। विभिन्न जंतुओं में प्रजनन ढंग अलग होता है। कुछ जंतु अंडे देते हैं जिनसे शिशु निकलते हैं, कुछ जंतु शिशु को जन्म देते हैं डायरेक्टली। और कुछ पौधों में भी प्रजनन होता है। जंतुओं की तरह पौधों में भी प्रजनन के तरीके भिन्न भिन्न हैं। पौधों से बहुत से पौधे बीजों द्वारा प्रदान करते हैं। पौधे बीज उत्पादित करते हैं, हम उन्हें अंकुरित कर सकते हैं। और कुछ पौधों कुछ पौधे बीज के अतिरिक्त अपने कायिकी भागों द्वारा भी नए पौधे उत्पन्न करते हैं। और पौधे कलम द्वारा भी उगाए जाते हैं। क्या आपने आप स्वयं इस विधि के बारे में कर सकते हैं? और क्या सभी सजीव गति करते हैं? अध्याय पाँच में हमने जंतुओं में विभिन्न तरीकों की चर्चा की थी। वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक दिखाई देते हैं। उनके शरीर में अन्य प्रकार की गति भी दिखाई देती है। पौधों के विषय में क्या विचार है? क्या वे भी गति करते हैं? पौधे सामान्यतः भूमि में जकड़े रहते हैं। वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जाते, परंतु विभिन्न पदार्थ जैसे कि जल, खनिज एवं संश्लेषित खाद्य पदार्थ पौधे के एक भाग से दूसरे भाग में संवाहित होते हैं। हम कुछ निर्जीव वस्तुओं को भी गति करते देखते हैं। बस, कार, कागज़ तथा छोटा टुकड़ा, बादल तथा कुछ अन्य वस्तुएं इसके उदाहरण हैं। क्या इनकी गति सजीवों की गति से किस प्रकार भिन्न है? प्रकृति में विविध प्रकार के जीव, लेकिन उन सभी जीवों में कुछ लक्षण एक समान होते हैं जिनकी हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। मृत सजीवों के लिए सामान्यता सामान्य लक्षण है, क्योंकि जीव भी मृत्यु होती है, जीव की भी मृत्यु होती है। नेक्स्ट, हमने देखा कि सभी सजीव वस्तुओं में कुछ विशेष लक्षण समान रूप से दिखाई देते हैं। उन सभी को भोजन की आवश्यकता होती है। उनमें श्वसन, उत्सर्जन, उद्दीपन के प्रति प्रजनन, गति वृद्धि होती है तथा मृत्यु होती है। क्या हम ऐसी कुछ निर्जीव वस्तुओं को जानते हैं जिनमें इन लक्षणों में से कुछ लक्षण दिखाई देते हैं? कार, साइकिल, घड़ी एवं नदी का जल गति करते हैं। आकाश में चंद्रमा गति करता है हमारे देखते देखते। नेक्स्ट, फिर जीवन क्या है? गेहूं की बोरी में अपना हाथ डालिए, क्या आपको कुछ गर्मी का अनुभव होता है? गेहूं की बोरी में कुछ गर्मी उत्पन्न होती है। गर्मी के बीजों के श्वसन के कारण उत्पन्न हुई। गर्मी मतलब बीजों के द्वारा उत्पन्न हुई। हमने देखा कि बीजों में श्वसन की क्रिया उस समय भी चलती रहती है जबकि अन्य जैव प्रक्रम उतने सक्रिय नहीं होते। संभवतः हमारे प्रश्न आखिर जीवन क्या है उत्तर देना इतना सरल नहीं हो सकता है। तो इसका आप ये कुछ मेन पॉइंट्स है, जैसे अनुकूलन, जलीय आवास, जैव घटक, उत्सर्जन वृद्धि, आवास, सजीव प्रजनन, श्वसन, उद्दीपन। ये प्रमुख शब्द है, इनकी डेफिनेशन ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिए। और इस वीडियो इस वीडियो, ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। इस वीडियो के क्वेश्चन आंसर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपको। तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा।